वोट पथ में आज हमने लगभग लगभग 14 से 15 घंटे बिताए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के साथ। उनके साथ हम करीब करीब ओडिशा की चार रैलियों में गए और फिर अब हम कोलकाता में हैं और रात के लगभग लगभग 11 बज रहे हैं जब हम ये संवाद कर रहे हैं। तो अमित जी, ये चुनाव आखिरी दौर में अब लगभग लगभग पहुंच चुका है, पांच चरण समाप्त हो गए हैं और आप दावा कर रहे हैं कि चौथे चरण के बाद ही बीजेपी को 270 के पार चली गई है। तो ये कॉन्फिडेंस है या ओवर कॉन्फिडेंस?
मैं मानता हूं कि हमारी स्थिति काफी अच्छी है, हम 400 पार करेंगे। हर जगह पे हर चरण के बाद और चुनाव की रैलियों के बाद मैं कार्यकर्ताओं के से फीडबैक लेता हूं, जो जमीन पर लड़ाई लड़ते हैं हमारे, जो लोगों के संपर्क में होते हैं, हमारे विरोधी दलों की रणनीति को जो जमीनी स्तर पर इसका मुकाबला करते हैं, तो मुझे लगता है किसी भी सर्वे से ये असेसमेंट करीब करीब सत्य के नजदीक हो।
जी 2004 में यूपीए वन की कांग्रेस की सरकार आई तो 145 सीटें उनकी आई और 2004 2009 में जब सरकार रिपीट हुई तो 206 सीटों के साथ हुई। तो तीसरी टर्म की गवर्नमेंट थोड़ी टफ रहती है, हमने वर्ल्ड वाइड ये देखा है। क्या आपको लगता है अमित भाई कि बीजेपी के लिए ये आसान क्यों है?
देखिए, ऐसे कोई ट्रेंड्स के आधार पर चुनाव के नतीजों का आकलन नहीं होता है। ट्रेंड्स की बात करनी है तो इस देश में 30 साल से हंग पार्लियामेंट चलती थी, 14 में पूर्ण बहुमत की सरकार आई, 19 में फिर पूर्ण बहुमत की सरकार आई। तो ट्रेंड्स तो तोड़े हैं हमने, कई बार तोड़े हैं, और इस बार भी तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी की मोदी जी के नेतृत्व में पूर्ण बहुमत की सरकार आएगी और एनडीए 400 पार करेगा।
अगर 272 का आंकड़ा, जादुई आंकड़ा पार भारतीय जनता पार्टी नहीं कर पाती तो प्लान बी क्या होगा बीजेपी का?
कोई प्लान बी नहीं है, इसका क्वेश्चन डज not arise.
जी, प्रियंका गांधी ने एक हाल ही में इंटरव्यू दिया था और उस इंटरव्यू में कहा कि कांग्रेस की वजह से इस देश के अंदर लोकतंत्र है, अगर एक चाय वाला भी प्रधानमंत्री बना है तो वो कांग्रेस की देन है।
अब मुझे नहीं मालूम है ये लोग क्या बोल रहे हैं। कांग्रेस पार्टी की वजह से देश के लोकतंत्र पर भयंकर कुठाराघात कई बार हुए हैं। प्रियंका जी की दादी ने इमरजेंसी डाली थी, 1,30,000 लोगों को बिना कारण जेल में डाल दिया था। सारे अखबारों के editorial information and broadcasting minister तय करते थे। उनको शायद इतिहास मालूम नहीं है, ना किसी ने ब्रीफ किया है शायद उनको। कांग्रेस के वजह से लोकतंत्र नहीं है, इस देश की 130 करोड़ की जनता की वजह से इस देश में लोकतंत्र है, क्योंकि हमारे यहाँ लोकतंत्र की स्पिरिट सालों पुरानी है और अब ये पाताल से गहरी हो चुकी है, इसको कोई नहीं बदल सकता।
क्या आपको लगता है, क्योंकि आप अपने भाषणों में बोलते हैं, प्रधानमंत्री मोदी भी कहते हैं कि इंडिया अलायंस जो है, इंडिया गठबंधन जो है, वो पांच साल में पांच प्रधानमंत्री देगा, और हम जी।
नहीं नहीं नहीं, पहले समझ लो भाई, हमने नहीं कहा है। इंडी गठबंधन के एक नेता ने कहा है कि हमारे पास अभी नेता नहीं है, हम बारी बारी एक एक साल सत्ता संभालेंगे।
वो कहते हैं हमारे पास युवा भी है, हमारे पास बुजुर्ग भी है, हमारे पास हर वर्ग का नेता है, तो हमें, हम नेता तय कर लेंगे, सरकार बन जाए एक बारी।
नहीं, वो नहीं, वहां तक नहीं रुकते। पांच साल एक एक प्रधानमंत्री <laughs> बनाएंगे, वहां तक जाते हैं।
जी, क्या आपको लगता है कि प्रियंका गांधी ने एक अपने कार्यक्रम में बोला कि इस बार रायबरेली की जनता जो है वो सिर्फ एक सांसद नहीं चुन रही, वो प्रधानमंत्री को चुन रही है। क्या आपको लगता है विपक्ष भी थोड़ा कॉन्फिडेंट हुआ है बीते पांच चरणों में?
नहीं, वो तो रायबरेली की सीट जीतने के लिए शायद उन्होंने कहा होगा, वो भी जान रहे हैं, मुझे तो मालूम नहीं, मगर उनका वैकेशन का प्लान भी तय होगा चार तारीख के बाद का।
लेकिन उद्धव ठाकरे भी कह रहे हैं कि मैं तो मोदी जी को पूर्व प्रधानमंत्री कहा करूंगा, मैं तो शपथ ग्रहण का न्योता देता हूं अमित शाह जी को और अमित प्रधानमंत्री मोदी को।
चलिए, अच्छी बात है, अब एक तारीख को सब चीजें दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
शरद राव पवार और उद्धव ठाकरे की पार्टी, उनका आरोप है कि ये पार्टी को भारतीय जनता पार्टी ने तोड़ा और वो ये मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं कि रियल पार्टी हम हैं और बीजेपी ने हमारे साथ हमारी पार्टी को तोड़ दिया है।
देखिए, मुझे एक बात बताइए, अगर शरद पवार जी अजीत पवार को अपना वारिस घोषित करते तो पार्टी टूटती क्या? और उद्धव जी अपने बेटे की जगह एकनाथ शिंदे को आगे करते तो पार्टी टूटती क्या? इनकी पार्टियां अपने पुत्र पुत्री मोह के कारण टूटी हैं और वो कहीं और जाकर कारण ढूंढ रहे हैं, तो उनको कभी सफलता नहीं मिली।
लेकिन क्या आपको लगता है कि वो एक नीचे की तरफ एक सिंपैथी का मैसेज देने में कामयाब रहे?
देखिए, सिंपैथी उनके लिए रहती है जिनके साथ अन्याय हो। उद्धव जी ने तो अपने सिद्धांत, अपना गठबंधन तोड़कर हमें डीच करने का काम किया था।
जी।
मैं नहीं समझता इनको किस प्रकार की सिंपैथी की अपेक्षा है।
आपके पास महाराष्ट्र के भी ट्रेंड्स आए होंगे, क्या कहना चाहते हैं आप महाराष्ट्र में?
देखिए, महाराष्ट्र में कमोबेश हम हमारी स्थिति को बनाकर रखेंगे, इसमें कोई बड़ा उलटफेर नहीं होगा।
आपकी टेली इंप्रूव हो सकती है महाराष्ट्र में?
अभी बाकी है थोड़ा चुनाव, परंतु मैं मानता हूं कि हम हमारा बेस बनाकर रखेंगे।
आप अरविंद केजरीवाल, आप रैली में आपने बोला कि अरविंद केजरीवाल एक यू टर्न नेता है, किस कारण से आपने बोला?
कारण भी मैंने रैली में बताया है, अब आप इंटरव्यू लंबा करना चाहते हैं तो फिर से बता देता हूं।
जी।
इन्होंने कहा था कि हम भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं, पॉलिटिक्स में कभी नहीं आएंगे। और फिर पॉलिटिक्स में आके पार्टी बनाई, अन्ना बेचारे रालेगांव सिद्धि चले गए। फिर कहा मैं कभी मुख्यमंत्री नहीं बनूंगा, तीन तीन बार मुख्यमंत्री बन गए। इन्होंने शपथ पत्र पर कहा था हम सरकारी सुविधाएं नहीं लेंगे, बंगलो भी ले लिया, गाड़ी भी ले लिया, सिक्योरिटी भी ले ली, और बंगलो ऐसा बना दिया कि जो दो तीन बंगलों को तोड़कर गैर कानूनी तरीके से अपना बंगलो बनाने का उन्होंने काम किया है। मैं मानता हूं कि ये सारी चीजें यू टर्न से भी बड़ी भयानक है। उन्होंने कांग्रेस के करप्शन के खिलाफ बात करी, उन्होंने कहा कि मैं आऊंगा तो शीला दीक्षित के करप्शन में वो जेल में जाएगी। आज वही कांग्रेस के साथ मिलकर वो हमारे सामने चुनाव लड़ रहे हैं। तो सीरीज ऑफ यू टर्न लेने का काम श्री केजरीवाल ने किया है।
अरविंद केजरीवाल अपनी रैलियों में अक्सर कहते हैं कि 2 जून के बाद मैं जेल जाऊंगा नहीं, नहीं जाऊंगा, ये तय करेंगे 4 जून के नतीजे। इंडिया अलायंस अगर सरकार में आता है तो मुझे जेल नहीं जाना पड़ेगा,
जहां तक मेरी समझ है उनको एक जून को ही जाना है, तो चार जून को तो वो जेल में ही होंगे।
सरेंडर करना है। लेकिन आपने भी एक स्टेटमेंट दी कि ये स्पेशल ट्रीटमेंट है।
नहीं, मैंने तो जजमेंट के बारे में की, केजरीवाल जी के बारे में नहीं किया है।
जी, क्यों आपको लगता है कि ये जजमेंट खास है?
देखिए, किसी भी व्यक्ति को अपने कामकाज के लिए इस तरह से इंटरिम बेल नहीं मिला है। मानो कोई चार्टर अकाउंटेंट होगा, कोई इंडस्ट्रियलिस्ट होगा, कोई किसान की बुआई का समय हुआ होगा, कोई हज्जाम की दुकान चला रहा होगा, तो उनके भी तो कामकाज है। उनको इस प्रकार के इंटरिम बेल कभी नहीं मिले हैं।
कांग्रेस के संदीप दीक्षित ने भी यही बात बोली कि अगर इस तरह की बेल मिलेगी तो कल तो कोई और अगर कोई गिरफ्तार होगा तो वो बेल मांगेगा तो देनी पड़ जाएगी फिर।
मुझे मालूम नहीं है, मगर कहा है तो सही ही कहा है।
जी, एक और खुलासा हुआ है आम आदमी पार्टी के बारे में, 7 करोड़ रुपए की फॉरेन फंडिंग हुई है, ईडी की जांच चल रही है, कागज भी News18 के पास है। क्या कहना चाहते हैं आप?
मैं कुछ कहना नहीं चाहता क्योंकि मैंने इस मामले को पूरी तरह से देखा नहीं।
जी, मेरा अगला आपसे सवाल है, क्या आपको लगता है कि कांग्रेस और आम आदमी पार्टी का गठबंधन दिल्ली में खास तौर पर, क्योंकि अब उसमें वोटिंग होनी है, वहां आपको दिक्कत में डाल रहा है?
हम सातों की सातों सीटें जीतेंगे। कहीं देखो अमित जी, जहां एक पार्टी का शेयर 50 प्रतिशत से ज्यादा हो जाता है तब सामने कितनी पार्टियां एकत्रित होता हो जाती इसका कोई महत्व नहीं रहता।
जी
दिल्ली के दोनों चुनाव में हम 50 प्रतिशत से ज्यादा वोट शेयर प्राप्त किए।
जी, इस बार भी आपको लगता है कि 2019 रिपीट होगा?
जी, निश्चित रूप से हम सात की सात सीट जीतेंगे।
जी, एक सवाल, क्योंकि आपने शेयर बाजार में पीछे एक स्टेटमेंट दिया था, हालांकि हम मार्केट के आ, मार्केट को समझते हैं, लेकिन उसके बाद बाजार वो चढ़ गया स्टॉक मार्केट्स के अंदर।
ये मेरे स्टेटमेंट के कारण नहीं चढ़ता है भाई।
जी, और अगला सवाल मेरा है राम मंदिर को लेकर। आ, क्या आपको लगता है कि आप बार बार राम मंदिर का जिक्र लेकर आते हैं, प्रधानमंत्री राम मंदिर का जिक्र लेकर आते हैं, आपके कार्यकर्ता नेता राम मंदिर के नारे लगाते हैं, ऑपोजिशन का मानना है कि बीजेपी राम मंदिर को भी पॉलिटिसाइज कर रही है और कैश करना चाहती है 2024 के लोकसभा चुनाव में।
देखिए, ये मुद्दा तब खड़ा होता है जब इन्होंने राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा में हिस्सा नहीं लिया। अगर वो ले लेते तो वहीं पर बात समाप्त होनी। उनको देश की जनता को बताना चाहिए कि राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा में वो लोग क्यों नहीं गए। ये एपिसमेंट की पॉलिटिक्स करने के लिए नहीं गए। इसलिए बार बार ये मुद्दा चुनाव में मुद्दा बन जाता है।
जी, आप अपनी रैलियों में अक्सर बात करते हैं और कहते हैं, आरोप लगाते हैं कि विपक्ष जो है वो इस देश को शरिया के हिसाब से चलाना चाहता है।
ये हमारी बात नहीं है, उन्होंने ही कहा है, अपने घोषणा पत्र में कहा है कि हम पर्सनल लॉज को इंट्रोड्यूस करेंगे। तो पर्सनल लॉ कौन सा है भाई? एक ही है, मुस्लिम पर्सनल लॉ।
लेकिन कांग्रेस से मैंने सवाल पूछा, उन्होंने बोला मिस रिप्रेजेंट कर रही है भारतीय जनता पार्टी हमारे घोषणा पत्र को।
नहीं तो वो पर्सनल लॉज के क्या कहना चाहते हैं, उसकी स्पष्टता करे देश की जनता के सामने कि हम मुस्लिम पर्सनल लॉ की बात नहीं कर रहे हैं। उनको कर देनी चाहिए स्पष्टता।
लेकिन फिर आप भी तो अपना वोट बैंक साध रहे हैं इससे।
नहीं, वोट बैंक कहां से सधेगा हमारा? मुस्लिम वोट बैंक वो साधने का प्रयास करे, हम तो ऐसा ऐसा नहीं है भाई।
आप दूसरा, मेरा सवाल है, आप दूसरा
उनके घोषणा पत्र में जो चीज है इसको हम जनता के सामने रख रहे हैं।
bengal में आ, ममता दीदी आ, के गढ़ को इस बार आप बहुत बड़े तरीके से चैलेंज कर रहे हैं। कई ओपिनियन पोल्स ने तो बताया कि bjp का नंबर पिछली बारी से बढ़ सकता है, लेकिन क्या आपको लगता है संदेश खली एक बड़ा टर्निंग पॉइंट रहा bengal के इलेक्शन का?
देखिए, संदेश संदेश खाली चुनावी मुद्दा नहीं है।
जी,
एक महिला मुख्यमंत्री के नाक के नीचे सालों तक धर्म के आधार पर महिलाओं का शोषण होता रहे और महिला मुख्यमंत्री इसलिए कुछ न करे कि शोषण करने वाले इनके कार्यकर्ता हैं, इनकी वोट बैंक का हिस्सा है। इससे ज्यादा शर्मनाक बात कोई हो ही नहीं सकती। ये इलेक्शन का मुद्दा नहीं है, ये देश की सुचिता का मुद्दा है। शासन किस तरह से चलना चाहिए। आपकी वोट बैंक को एड्रेस करने के लिए महिलाओं का आप शोषण करने दोगे? हम निश्चित रूप से इस मुद्दे को इलेक्शन के समय में भी और इलेक्शन के बाद भी bengal की जनता के बीच में ले जाएंगे।
अक्सर आप bengal में अपनी रैलियों में आ, mamata banerjee का जो नारा है मां माटी मानुष, उसको आप बदलते हैं और कहते हैं कि अब मुल्ला, मदरसा और माफिया की खातिरदारी हो रही है। क्यों?
एक bengal के युवा ने मुझे ये भेजा था, मेरे पास व्हाट्सएप मैंने सेव कर कर रखा है।
जी जी,
तो ये तो जनता की फीलिंग है।
क्या आपको लगता है कि सीए के नाम पर, क्योंकि आप देश की गृह मंत्री भी है, सीए के नाम पर इस देश के एक बड़े तबके को, अल्पसंख्यकों को डराया जा रहा है? bengal में कहा जा रहा है कि अमित शाह अगर जीत गया, यानी bengal में अगर भारतीय जनता पार्टी जीत गई तो सीए लागू होगा और चुन चुन के निकाला जाएगा।
सीए वैसे भी लागू होगा और सीए किसी को निकालने का कानून है ही नहीं।
सीए भारत सरकार का कानून है, देश की संसद ने पारित किया है और पूरे देश में वो अप्लाई हो रहा है।
आज हम आपके साथ ओडिशा में थे, आपकी कई जनसभाएं हुई, भारी भरी धूप में भी काफी जनता जनार्दन थी वहां पर। एक मुद्दा जो कि भारतीय जनता पार्टी वहां पर उठा रही है वो है कि ओडिशा में ऑफिसर वर्सेस पॉलिटिशियन को मुद्दा बना रही है। क्या आपको ऑफिसर से समस्या है?
मुझे कोई समस्या नहीं है। उड़िया जनता के अंदर ये समस्या है कि उड़ीसा पर तमिलनाडु से आए हुए ऑफिसर कैसे शासन कर सकते हैं, एज अ अफसर नहीं, as a politician, as a मुख्यमंत्री।
जी।
और वहां पर जनता में उड़िया प्राइड का मुद्दा बना हुआ है। अब उड़ीसा की जनता ने तय करना है, हम तो जनता की आवाज को रिप्रेजेंट कर रहे हैं।
और उड़ीसा में को लेकर आप कितने कॉन्फिडेंट हैं? विधानसभा इलेक्शन भी है, उधर लोकसभा इलेक्शन भी है, सीटों का नंबर?
देखिए, सत्रह से ज्यादा सीटें भारतीय जनता पार्टी की लोकसभा में आएगी और हम निश्चित रूप से वहां पूर्ण बहुमत की सरकार बनाएंगे।
जी आ, मैं आ, कश्मीर की बात करते रहता हूं। कश्मीर में भारतीय नरेंद्र मोदी की सरकार ने बहुत काम किया है और इस बार बम्पर वोटिंग भी हुई है। इसको आप किस ढंग से देखते हैं? क्या ये वर्ल्ड को अराउंड द ग्लोब भी एक बड़ा स्ट्रांग मैसेज है भारत की तरफ से?
निश्चित रूप से है। देखिए, जो लोग आजादी की बात करते थे, जो लोग अलग संविधान की मांग करते थे, वो लोग वो लोग आज भारतीय संविधान के तहत जो चुनाव हो रहा है उसका हिस्सा बने हैं और स्वागत योग्य है।
जी,
और घाटी की जनता ने भी बढ़ चढ़कर वोटिंग की है, सारे रिकॉर्ड टूटे हैं। पिछले कई सालों के तैंतीस सालों में सबसे ज्यादा वोटिंग अब हुई है। तो मैं मानता हूं ये बहुत अच्छी बात है, कश्मीर के लिए भी अच्छी है, देश के लिए भी अच्छी
जी। बार बार आप एक मुद्दा उठाते हैं अपनी रैली में पीओके का। पीओके को आप कहते हैं ये भारत का हिस्सा है, क्या आप इसको पॉलिटिकल इशू बनाना चाहते हैं? 2024 के चुनाव का बना दिया है आपने,
है। अरे, पॉलिटिकल इश्यू नहीं है। आप क्या मानते हो पीओके भारत का हिस्सा नहीं है?
भारत का ही है
तो मैं वही तो कह रहा हूं, क्या है पॉलिटिकल इश्यू तुम कह रहे हो? वही ये भारत की संसद का प्रस्ताव है कि पाक ऑक्यूपाई कश्मीर भारत का हिस्सा है। इसमें पॉलिटिकल क्या है? कुछ पॉलिटिकल नहीं है, ये हमारा देश का स्टैंड है। आप भी तो कह रहे हो,
ये पीओके भारत का हिस्सा है क्योंकि,
तो वही तो मैं कह रहा हूं।
लेकिन चुनावी रैली में इसका जिक्र करना,
तो इसमें क्या है? सत्य चुनावी रैली में नहीं बोला जाता क्या? असत्य ही बोला जाता है।
कांग्रेस कहती है कि देखिए फिर पाकिस्तान की बात बीच में ले आते हैं।
ये पाकिस्तान की बात नहीं है, पाक ऑक्यूपाई कश्मीर की बात है, कश्मीर की बात है।
हरियाणा को लेकर आपकी रीडिंग क्या है? क्या आपको लगता है वहां पर कोई जाटों का बड़ा विषय है?
हरियाणा में हम हमारी पोजीशन है वो संभाल कर रखेंगे, इसमें मैं कोई बड़ा डिटोरिएशन नहीं देख रहा।
जी, मेरे आखिरी दो सवाल हैं। धारा 370 हटाना एक ऐतिहासिक फैसला था। बतौर गृह मंत्री जब आप अपनी पूरी कार्यकाल को देखते हैं बीते पांच साल के अंदर, आपको लगता है कि ये एक बड़ा चैलेंज भी था आपके लिए?
नहीं, अब हट ही गया, शांति भी है, पांच साल हो गए, अच्छा चल रहा है।
जी, आ, इस चुनाव में आपको आपको हमने कई चुनावों में देखा, लेकिन अमित भाई, अमित शाह, लेकिन इस बार आपको आपके जो चाहने वाले हैं, आपको जो पसंद करते हैं, वो अमित काका के रूप में भी जानने लग गए, तो क्या कहना चाहते हैं आप? ये मैं रैलियों में भी देख रहा था आज।
नहीं, अच्छा, अच्छा लगता है, युवा बच्चे इस तरह से पुकारते हैं तो और क्या करें।
जी अमित शाह जी, फाइनल नंबर आपका क्या है
हम 400 पार करेंगे।
और bjp का नंबर क्या होगा?
bjp का नंबर अभी सातवें चरण के बाद ही असेसमेंट आ पाएगा, परंतु हम निश्चित रूप से 400 पार कर रहे हैं।
अमित शाह जी, आपने हमें अपना वक्त दिया, आज पूरा दिन हमने आपके साथ बिठा बिताया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और उम्मीद करते हैं कि लोकतंत्र के इस महापर्व में आपको कामयाबी मिले।
धन्यवाद जी।
धन्यवाद।